कल रविवार को हलद्वानी शहर में सम्विधान सम्मान यात्रा निकाल कर किया बाबा साहिब को याद नमस्कार आप देख रहे युकिट 2427 न्यूज आपको बता दे कि सम्विधान निर्माता बाबा साहिब भीमराव अंबेटकर की जैनती के पहले अंबेटकर समाज के लोगों द्वारा कल रविवार शाम सम्विधान सम्मान यात्रा निकाली गई इस यात्रा में बड़ी संख्या में मोटर साइकल से युवाओं ने बाबा साहिब भीमराव अंबेटकर द्वारा बनाये गए सम्विधान पर चलने का संकल पलिया वहीं आपको बता दे की हलद्वानी के राजपुरा वार्ड नंबर बारा के पारशद एवं समाजिक कारिकरता विनोत कुमार द्वारा सम्विधान सम्मान यात्रा में आए हुए लोगों के उपर पुश्प वर्शा की और जिसमें हलद्वानी विधायक सुमित हिरदेश भी मौजूद रहे वहीं बड़ी संख्या में यात्रा में मौजूद लोगों ने जै भीम जै भारत के नारे लगाए और एकता खंडता का संदेश दिया वही इसी दौरांद वक्ताओं ने कहा कि आज संविधान को बचाने की जरूरत है क्योंकि बाबा साहिब भीमराओं बेटकर ने जिस सोच और संकल्प के साथ संविधान बनाया था उसे आज बदलने की कोशिश की जा रही है ऐसे में सबको एक जुट होना बहुत जरूरी ह तबी जाकर हमारे देश का संविधान बच सकेगा वही इक वक्ताओं द्वारा कहा गया कि इससे ही बाबा साहिब के सपने साकार हो सकेंगे देखिए पूरी खबर अंजली पंत की UK 24-7 के लिए हलदवानी से बाबा साहिब जिन्होंने पूरा सविधान लिखा जिनको सविधान के रचेता के नाम से जाना जाता है उनके सम्मान में उनके सविधान समारो रेली निकाली जा रही है जहनती से पहले निकाली जाती है तो इसमें मैं समाज के लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि हमारे सम पहले किस रूप में देख रहे हैं नहीं देखिए बाबा साहब जी का जो इतिहास है और जिस सम्मिधान की उन्होंने रचना करी और जिस सोच के साथ कि सम्मिधान बना था आज उसकी सम्मान राली अवश्य निकल दिये लेकिन पहिना गई हमें अवश्य ऐसा लगता प्यादा हैं उन्हें तार-तार करा जा रहा है तो आज बड़ी आवश्यक्ता है कि हमारे जो जागरुक साथी हैं विशेश बधाई में राधारी आज जी और पिंगों जी को देना चाहता हूं जिन्होंने आयोजन यहां पर करा है स्वागत्ता और मेरा सब को यही संदेश यूके 24-7 न्यूस खबर वही जो है सच सही